गिरिडास सिंग को आपने सुना गिरिडास सिंग फाइब राण नेता हैं कई बार हिंदू तोकल लेकर बहुत खुल कर बोलते हैं लेकिन इस बार वो सवाल पूछ रहे हैं कि दूसरे धर्म पर हिम्मत है तो बोल कर दिखाएए मैं बहुत जल्दी से शिमानी दुर्गा जी आपके पास आता हूं चुकि आपके तो नाम में भी दुर्गाय मैं तो मुझे आप बताईए कि ये जब टिपणियां आप हमारे देश के राजनितिग्यों से सुनती हैं कैसा लगता है और दूसरा सवाल ये कि क्या हिंदू धर्म को टार्गेट करना वाकई इतना आसान है कि चुनाव आते ही अपने वोट बैंक को ध्यान में रख्या आप कुछ में टिपणि कर दीजे आपको माफी है आप पर कोई कारवाई में अपने दो प्रेशन पूछे हैं मैं सुन रही थी पते बहादूर सिंग जी को जो वो बोल रहे थे और उसमें मैंने पढ़ा भी उस भी का हैं भक्त हैं हम सभी जो यहां बैठे हैं मुझे लगता है पैनल में हम सभी भक्ती करते हैं मादुर्गा की तो आप सभी जानते हैं कि महिशा सुर रिप अतिय अभिमानी उनका जो है क्या हाल मादुर्गा ने किया था तो ऐसे एहंकारी व्यक्ति तब ऐसा करते हैं बुद्धी हीन सपने हु सुखनाही ऐसा बुद्धी हीन व्यक्ति करते हैं कि शक्ति को ललकारते हैं क्योंकि इनका अंतनिकट होता है जब अंतनिकट होता है तो हम देवताओं को शक्ति को भगवान का अपमान करना शुरू कर देते हैं तो इनके साथ भी वही होगा दूसरा सवाल आपने पूछा कि क्या वोट बैंक ती राजनीती है उसी समय पर ये किया जाता है अब क्यूंकि इनको कोई पूछता नहीं है इस सरकार को या ये जो भी लोग है इने कोई पूछता नहीं लेकिन मैं क्या हिंदु धर्म को टार्गित करना असान नहीं है इसलिए हिंदु धर्म से हिंदुत्व की एकता से हिंदुओं के एक होने से सनातन क्या फिर से उध्य होने से ये लोग भी थैं इसके लिए अटैक कर रहे हैं आपने सारी बातों को सुना मैं पॉलिटिकल पहलू नहीं पहले धर्म और आस्था के आदार पर आपसे समझ लेता हूं कि साब आप भी तो किसी ने किसी को एक्स्ट्रीम शक्ति मानते हूंगे तो किसी को हग थोड़ी है कि उसके धार्मिक भावनाओं को या आपकी धार्म जनता दलके तो नेता है ना विधायक तो आप ही कहा है ना महासाय आपने कोस्टन पूछा है बोलने दीजिए जी कोई तो आप ताव रहने तो आप घुमा रहने तो सबसे पहली लाइन में आपके सबसे सब्सक्राइब पूछा था अनुराग जी हमें यह बताईए जो ट् सुर्जाती का उस समुधाय का प्रतिनिदित्व कर रहे हैं ऐसा क्या नव परसेंट लोग है जो मैसा सुर को सहाधत दिवस के रूप में मनाते हैं यह भी धिन्दु धर्म के अंदर ही है तो मैं बोल रहा हूं कि जो सते बाहदुर जी कह रहा है वो उनकी परसनल अच्छा आप मैसा सुर्की पूजा कर लीजे कौन पिसकी पूजा कर रहा है लेकिन आप मां दुर्गा को कालपनिक मानेंगे सुनिए अनुराजीम हिंदु धर्म में ही मानो तो देव नहीं तो पत्थर अगर कोई उसको पत्थर मान रहा है तो उसको लेकर हम यहां पर सरफटोगल कोई क्यों रहे अरे ना मानिये आप सारवजनिक मंच से लोगों की भावनाव को क्यों आहाथ कर रहा है है हर किसी में भिष्वास करती है अगर कोई पत्थर में हैं इसके बाद मैं शिवंजी के पास जा रहा हूं सुबो जी मुझे एक बात बताईए अगर मानो तो देव नहीं तो पत्थर तो इसमें दूसरों की भावनाई क्यों आहात कर रहा है आप अपने तक सीमित रखी पहली बात तो यह दूसरी बात यह कि अगर आरजेडी पर कोई पटाक शेप कर दे या आरजेडी पर कोई टि पर देट में हम क्यों आते हैं तो यहां पर आप सठीक मांग का रहे हैं सर आप पानिए कि आपकी पार्टी का लाइन है मैं अपने अपने एक सब्सक्राइब कर लें और फिर कहें कि नहीं सब हम तो आपकी तरफ हैं मामाध bubble जी आपके पास आ रहा हूं जाथा हूं कि उप सब्सक्राइब करते हैं मैं इकी चीज कहना चाहता हूं के अगर अर्टी की बात करें खास तॉर पर तो वह पार्टी महिसाशुर को मानने वाली पार्टी कि अपने विधियों क्या किया कुछ का पिर यह किए उसके और भी माफी माने मैंczenie का यह ट्रेनिंग कहां से लेकर आए रुक जाए भाई अब इनको प्लीज रोक देजे मेरी रिक्वेस्ट है आपसे को अरे सब्सक्राइब को बताता है एक बात किया दूं फिर मैं सुबो जी आपको आपका माइक आफ करवा दूंगा सुबो जी एक बहुत सिंपल सी बात है यह मुझे याद है कि कुछ साल पहले तक भगवान शुरी राम को कालपनिक लोग कहते थे 2024 का चुनाव आते आते आज लोग इस बात की दरफ़ास कर रहे हैं कि राम मंदिर का उद्गाटन हो रहा है तो हमें बुला क्यों नहीं रहा है और वो आपकी सही होगी तो यह सच्छा मा दुर्गा को कालपनिक बताया है RJD वालों ने इसी तरीके से यह तो कुछ भी कह सकते हैं आने वाले समय में च्छटी मैया का त्योहार आने वाला है च्छट करता है पूरा देश और च्छटी मैया को जो है भगवान ब्रह्मा की मानशुत्री माना गया है और भगवान को गाली दे सकता है कोई भी उनको कालपनिक कह सकता है कोई भी उनको गलत बता सकता है कोई भी उनको महिसासुर से छोटा कर सकता है कोई भी उनको कह सकता है कि यह हुआ ही नहीं और अकर यह हुआ है तो अंग्रेजों के साथ क्यों नहीं आपने लड़ाई लडी तो फिर मा प्रेम कुमार जी मुझे एक बात का जवाब दीजिए कि क्या मानो तो देता है नहीं तो पत्थर वाला स्टेटमेंट किसी को इस बात की इजाज़त देता है कि कोई किसी को धार्मिक तौर पर आहत कर ले मेरा जवाब आप लेंगे तभी आ healthy नहीं देते तो हम क्या बोले और और जीजिए का अब uh लेकिन भगवान को अपने और भगवान सबसे सर वो पर हुआ जटी में एक भगवान को गाली देंगे तो मैं सुन लूं क्या नहीं सुनूंक है प्रफेसर सम्मान है उस बात का लेकिन गाली नहीं दे सकते आप प्रेम जी प्लीज अपनी बात को गईए में पास वक्त रखने दिए मुझे प्रिपणिकार देखिये जब सुब्रमानियम सौमी बोलते हैं कि रावन के बारे में गलत इतिहास बताया जाता है रावन प्रदेश के प्राम्मन थे मंदोद्री मेरट कीत रहने वाली थी और उन्होंने रावन के थोड़ी सावाल उठा दिया था आप बात कह रहे हैं यह तो बात है बोलने मीजे रहे ना आप मेरी आप जानते हैं इतने डिबेट में मेरे साथ बैठ चुके वक्त की लिमिटेश प्रदेश्टा मेरे शामिल होने के लिए और चली आप रुख करते हैं दोपैर के नमबर वन डिबेट चुका पिछले कुछ दिनों से हिंदू धर्म को लेकर विवादर टिपणी करने वाले बयान विर नेताओं की संख्या बढ़ती जारी सवाल ये कि चुनाव करीब आ र हिंदू धर्म की भावनाओं को आहत करने वाले बयान विरो में अब बिहार के डेहरी से आरजडी के विधायक पते बाहदुर भी शामिल हो चुका है जुन्होंने अब मादुर्गा को लेकर बेहद आपत्ती जनक चिपणी की विधायक जी के मुताबिक मादुर्गा कालप तार करने के लिए विधायक चीने सारी मर्यादाएं तोंटी ज़रा एक पर बायान सुदू लोहा कहीं यह विश्कार आज से उन मनुवादियों से पूछना कajes आता हूं जिन मनुवादी ने यह लिए कि महिसा सुर के करोड़årt करोल से ना के साथ मादुर्गा ने लड़ाई लड़ा और महिसा सुर को संहार कर दिया तो मुठी भर ब्रिटिस municipal जब भारत को गुलाम बनाया तो उस दुर्गा ने ब्रिटिस गुवर्मेंट को संघार करने का काम कैव नहीं किया समाजवादी राजा जो राज में किसी भी परकार के पाखंड को फैलने नहीं दिया जो सुद्रों का राजा जो बहुजनों का राजा जो भारतवर्स के मुल निवासियों का राजा जो अपने भी पाखंड को फैलने नहीं दिया वैसे रजाओं को इन लोगों ने ये मनुवादियों ने नायक से खलनायक बनाने का काम किया है दूतिय अध्याय इसमें देखिए माद दुरुगा जब कदम रखी तो तीनों लोक हिलने लगा तीनों लोक में केवल भारत ही आता है क्या कि पूरा बिस वाता है अगर दूरुगा दे भी होती और इनका अवतार हुआ रहता तो केवल भारत में ही केवल बिस में केवल नहीं और आरजेडी विधायक फते बहादुर के विवादित बयान से नितीश कुमार की पार्टी जेडियू ने करनी काकली अपने विधायक के विवादित बयान पर बढ़ते बवाल को देखते हुए आरजेडी खुद भी मुश्पिलों में पस्तवा गिरती देख रही है अब तक आरजेडी के किसी बड़े नितान इस पर कोई जवाबी टिपणी नहीं की लालू और तेजस्वी की चुपिस सवाल उठा रही है कि क्या जान भूज कर सनातन के विरोध का दाव चला क्या पीजेपी और जेडियू के बयानों को आप सुनिये और समझे कि इसके पी अग्यकुंग है आईसी मानसिक्ता का बहिसकार करना चाहिए सनातन के हमारे पुरानों को गरंतों को और हमारे जो सनातन के सद्गुरु रहे हैं इनके परती आपकी आस्था है या नहीं ये लालू जादव और उनके पुत्र असपष्ट करे तेजस्वी जादव जी कि सनात बिहार सरकार ने जाती आधारित गरना करवाई तो क्या विपक्षी नेताओं में इसकी रेस सी लगतेंगे अगला सवाल जातपाद धर्म पर क्या बिहार में आग लगाएंगे क्या बिहार को सुलगाएंगे सवाल ये भी कि हिंदू धर्म पर चोड़ तो क्या MY एजिंटे से वोट पालेंगे सवाल अगला ये कि दुर्गा का अपमान करके 24 का दुर्ग जीत जाएंगे क्या ये तमाम बड़े सवाल हैं जिस पर हम तमाम सवालों की जवाब लेने की कोशुश करेंगे महमानों का एक खास पैनल हमारे साथ जुड़ावा उसका तारूफ आपसे करा दे हमारे साथ इस चरचा में भाग लेने के लिए ये जो आपके रधायक जी कह रहे हैं ये क्या आप लोग भी सच मांते हैं क्या ये पार्टी का स्टेंड है क्या क्योंकि आप देखें कि पहले रामचरीत मानस पर सवाल उठाना वो अभी पुरा विवात सुलजा नहीं उस पर मामले शान्त नहीं हुए अब आपके एक नए विदायक साहब आ गए और अब वो मा दुर्गा को लेकर सवाल पूछ रहे हैं उन्होंने अस्तित्व पर इस सव सभी विश्वासों में अपना आस्था रखती है और सभी आस्थाओं को लेकर राश्टिये जंता दल सम्विधान के मूल्यों पे चलती है और संविधान में लिखा हुआ है कि हर धर्म संभव मतलब सभी धर्मों को आपके विधायक को ये संविधान का नियम नहीं पता क्या सर अभी मैं बता रहा हूँ जो हम जिस धर्म की बात कर रहे हैं हिंदू में हम लोग सब ये मानते हैं कि भाई सभी अगर धर्म की बात होती है तो उसमें आस्था और विश्वास अपने आप जुड़ जाएगा तो लोगों की आस्था और विश्वास का क्या इस तरह के बयानों से क्या वो आहत नहीं होते क्या देखिए एकदम मैं कह रहा हूँ हमारी पार्टी जो है हमारी पार्टी सभी आस्थाओं में विश्वास रखती है जहां तक फते जी की यो बात है फते बहादुर जी ने जो बात कही है अपनी आस्था उनको लगता है सुबोज जी मुझे एक लाइन में जवाब दीजे फिर उसके बाद मैं दूसरे महमानों का रुख करूँगा मुझे एक लाइन में जवाब ये दीजे कि राबडी देवी छट पूजा करती है ना उसकी तस्वीर तो पुरा देश देखता है अगर छटी महिया को लेकर लोग कहें कि आजादी की लड़ाई उन्होंने क्यों नहीं लड़ ली तो आप इसी तरह से जवाब देंगे क्या बैटके अनुराग जी मैं कह रहा हूँ कि हमारी पाटी सभी धर्मों में विश्वास करती है अरे सुथर धर्मों में विश्वास करती है वो ज्यादा ज्हारखन आपको मदपरदेश, उरीशा, आसाम आप बिहार के बॉर्डर पे रहते हैं ये लोग सभी मैसा सुर को अपनी आस्था मानते हैं अरे सर तो ऐसे तो रावन को भी लेकर लोग अपनी आस्था मानते हैं कई लोग हैं अभी ये विसरक में चले जाए आपको पता चलेगा कि रावन को लेकर आस्था है कि नहीं है काम बुरा किया था तो वद्ध किया गया ना आप पहिमा मंडित कर रहे हैं तो अभी क्या मैशा सुर के नाम पर बोट मांगेंगे क्या शिवम जी ये क्या मैशा सुर के नाम पर बोट मांगेंगें क्या तो कि आप देखें ये सिर्फ एक पार्टी या एक राज्यो की बात नहीं है पक्षी दलो में ऐसे कई पार्टियां है जो खुलकर सनातन के खिलाब बगवान शुरी राम के खिलाब बोलती है अरे हिंदू धर्म के ग्याता भाईया बस रुख जाए नहीं चाहिए और धर्म पर ग्यान आपसे पहले ही आपके विधायक जी और मंत्री जी काफी दे चुके हैं अब हमें भी बोल लेने दो थोड़ा सा विशे बहुत साफ है इन्होंने कहा कि देखिए हम तो प्रीज बीच में मत बोलीे ना क्या फाइदा आप बोल रहे थे हैं तो नहीं बोला कोई भी आँगा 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 आपके पास कि आपको चंद शेकर जी की बाइट याद नहीं है कि उन्होंने कहा था कि राम चरित मानस जो है गलत गरंत है इसको बैंट कर देना चाहिए और इसमें जितनी भी चीज़ें वह गलत हैं प्लीज बीश में मत बोलिए मुझे बोलने दीजे आप इंको रोकिंगे न भी सुबो इतनी मतलब मजबूत थी तो उन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई क्यों नहीं लड़ी और अंग्रेजों ने जब भारत को गुलाम बनाया तो फिर उन्होंने लड़ाई क्यों नहीं लड़ी यही बाते जरा किसी और से पूछ कर दिखाओ अगर हिम्मत है तो जिनको मां कर सकते हैं और जोचाही कह सकते हैं ऐसा सममान अगर आप सबका करते हैं तो हम हिन्दू को आपके ऐसा सम्मान नहीं चाहिए प्लीज बीच में बोल बंद कर ये नाम क्या पर लगा इस विर लगाया हुआ रूख भी नहीं है आपको वोट की राजनीटी करनी है आपको गाली देनी है कि क्यों और को दीजे आमें मत दीजे ठीक है शिवम जी और सुबो जी मैं आपके पास एक बार फिर से आऊं मैं बहुत जल्दी से हमारे साथ आरेल जेडी आरेल जेडी के भी प्रवक्ता मादवाने जी जुड़े व अनुराग जी चुने हुए परतिनिधी के रूप में जो आरेल जेडी के बिधायक है फते सिंगबाद उन्होंने कहा कि वो महिसा सुर को मानते हैं तो मुझे लगता है राक्षसी प्रविरिती के हैं इसी दिए इस तरह का बयान दे रहे हैं और सुबोत जी का बड़ा मैं स अमान करता हूँ हम दोनों ने बहुत लंबे अर्सों तक काम किया है साथ में प्रोफेसर हैं और दिली इन्वर्सेटी में पढ़ाते भी हैं अगर वो अगर इस बकता भी कोई से स्टेटमेंट को डिफेंड करते हैं और कहते हैं कि उनकी नीजी राई हो सकती है तो ये कोई डाईस्ट नहीं करने वाला है मुझे लगता है पूरी तरह आधरनी लालू परशाद यादव जी जब से सक्डिये हुए हैं वैसे तो स्वासकारणों से उनको बेल मिला हुआ है लेकिन जब से अभी बेल पे हैं तब से लगातार बिहार की समाजिक सोहार्द को बरबाद कर करने में लगे हुए हैं उसकी करन निटी के कारण और बिना लालू यादव के इसारे के बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि आप रामचरित मानस में खोट देखकर अपना बयान दे दें आप मंत्री पदपर बने रहें पार्टी अगर आप पर कारवाई ना करे तो द बिना कोई बयान दे दें अगर रामचरित मानस को लेकर अगर माध दुरगा को लेकर लगाता टिपनी की जा रही है तो लालू परसाद यादव करवा रहें हैं इंटेंशनली पेजस्वी यादव करवार हैं वरना कि इसी की इमत नहीं है ऐसे को प्रेम जी बहुत चोटा स हिसाब से वोट डलेंगे तो 2024 में बीजेपी हो सकता है कि अपना प्रॉफिट लेकर चली जाए लेकिन कुछ लोग ये भी मानते हैं कि जाती बात के आदार पर अगर आपने बाठ दिया तो फिर चुनाव की स्थितियां दूसरी हो सकती तो क्या ये सब कुछ प्लांड तरी प्रतिक्रिया नहीं होती है अगर टिपनीकार जो घेर ब्रह्मन है तब उस पर बंबावाल हो जाता है ना किसी जाती के है ना दर्म के हैं भगवान बहुते हैं जिसकी आस्था है प्रियादा पुछ उत्तम बागवान शेराम सिर्फ ब्रामनों के लिए लेकिन गलत बोलेंगे तो जब आप यह कहा रहे हैं कि ब्रामनों को अगर प्रहार उसी देश में फिलाल इस पूरे मामिडे को लेकर आज़ेडी विदायक गिरिदायक पर गिरिदा सिंग में निशाना साधा गिरिदा सिंग क्या करें सुनिये जरा पर दो ने मादुर्गा पर सवाल उठा दिया पहले सिक्षा मंद्री चंदर सेखर राम चरित मानस पर सवाल उठाते थे और इन्होंने मादुर्गा के अस्तित्यों को लेकर सवाल उठा दिया है कि RJD और नितीश की शरकार कभी रामाइन पे उनके अस्तित्यों पे परसंचीन उठाया आज मादुर्गा जो सक्ती शरूपा है बिद्यादाइनी है हर कई रूप है उनके ये हमें एक तरह से ललकारने का काम सनातनियों को कर रहे हैं इनका इनमें हिम्मत नहीं है किसी में कि जो कभी कोई मुस्लिम धर्मों के कुरान के किताब पर या उनके देबताओं पर ये कोई कटाक्छ कर सक्या क्यों यो लोग कमजोड आदमी हैं जो जानते हैं कि हिंदू में सनातन में हमें इसका कोई रियक्शन नहीं मिलेगा वो जानते हैं अगर मैं मुशलमानों के कुरान पर कोई कॉमेंट कर दूँ तो सरतन से जुदा हो जाएगा यही कारण हिंदू एक जूटना हो यह भी कोशिश हो रही है क्या कि इस तरह के बयान देकर उनको बाट दिया जाए जाती धर्म में उल्जा दिया जाए यह तो सुरू से रहा है हिंदू का दुर्भाग रहा है कि हिंदू हिंदू को जात में बाटने का काम यह सरकार करना अब बिचारे धर्म पूछ करके या धर्म जान करके उनके गले भी करते हैं यह हिंदू के दुर्दशा है लेकिन भूले नहीं लालु जी और नितीश जी हिंदू के सहसुनुता की परिच्छा ना लिया यह तो कई बरसों से जबसे मुशलमानों ने अपनी ताकत दिखाना सुरू किया है बिहार में तो उनीस उनीस जिले लगभग रहे हैं आज से कई साल पहले जहां रूट चेंज कर देना दुर्गा के मुर्तियों के साथ छेड़ चार करना आज छपड़ा हो या मुझा फड़ फड़ फूर गिरिरास सिंग को आपने सुना चुनाव आते ही अपने वोट बैंक को ध्यान में रखे आप कुछ बेट पढ़ी कर दीजे आपको माफी है आप पर कोई कारवाई में अपने दो प्रेशन पूछे हैं मैं सुन रही थी पते बहादूर सिंग जी को जो वो बोल रहे थे और उसमें मैंने पढ़ा भी उसमें लिखा था कि ये महिशा सुरु के बंशज स्वैम को बताते हैं तो मैं ये कहना चाहूंगी अगर ये महिशा सुर के बंशज हैं तो महिशा सुर का वद मा दुर्गा ने किया था हम मा दुर्गा की सेविका हैं भक्त हैं हम सभी जो यहां बैठे हैं मुझे लगता है पैनल में हम सभी भक्ती करते हैं मा दुर्गा की तो आप सभी जानते ह कि महिशा सुर्ण डिप अति अभिमानी उनका जो है क्या खाल मा दुरगा ने किया था तो ऐसे व्यक्ति तब ऐसा करते हैं उनके साथ भी सवाल आपने पूछा कि क्या वोट बैंक ती राजनीती है उसी समय पर यह किया जाता है अब क्योंकि इनको कोई पूछता नहीं है इस सरकार को या ये जो भी लोग है इने कोई पूछता नहीं लेकिन क्या हिंदु धर्म को टार्गेट करना असान नहीं है इसी लिए टार्गेट किया जाता है जो शक्ति शाली होता है उसी को सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब पहले धर्म और आस्था के आदार पर आपसे समझ लेता हूं कि साब आप भी तो किसी ने किसी को एक्स्ट्रीम शक्ति मानते हूंगे तो किसी को हग थोड़ी है कि उसके धार्मिक भावनाओं को या आपकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचा है अनुराग जी राष्टिये जनता दल किसी भी धार्मिक भावनाओं को किसी नेता है ना विधायक तो आप ही के है ना अनुराग जी हमें यह बताईए जो ट्राइवल है आदिवासी है वो हिंदू है कि नहीं है आपको पता है असूर जन जाती पाई जाती है जारखन में आपको मद्ध पर्देश में और असाम में और बंगाल में आपको पता है मतलब विधायक जी जो है वो उस असूर जाती का उस त्राइबल समुधाय का प्रतिनिदित्व कर रहे हैं ऐसा क्या नौ परसेंट लोग है जो मैंसा सूर को सहाधत दिवस के रूप में मनाते हैं यह भी हिंदू धर्म के अंदर ही है तो मैं बोल रहा हूं कि जो सते बाहद क्या आपकी पार्टी के लिए कालपनिक है मैसा सूर की पूजा कीजिए आप चलिए आप कर लीजिए हो सकते हैं आपको वोट मिलते हूं लेकिन आप माध दुर्गा को कालपनिक मानेंगे सुनिए अनुराजीम हिंदू धर्म में ही मानो तो देव नहीं तो पत्थर अगर कोई उसको पत्थर मान रहा है तो उसको लेकर हम यहां पर सर्फटोगल कोई क्यों रहे हैं अरे ना मानिए आप तो सारवजनिक मंज से लोगों की भावनाम को क्यों आहाद कर रहे हैं में बिष्वास करती है हर किजी में बिष्वास करती है अगर कोई पत्थर में बात बताई एक चीज का मुझे जवाब चाहिए उसके बाद मैं शिवंजी के पास जा रहा हूं सुभो जी मुझे एक बात बताईए अगर मानो तो देव नहीं तो पत्थर तो इसमें दूसरों की भावनाएं क्यों आहत कर रहे हैं आप अपने तक सीमी तरकी पहली बात तो यह दूसरी बात यह कि अगर आरजेडी पर कोई पटाक शेप कर दे या आरजेडी पर कोई टि हम क्यों आते हैं तो यहां पर यहां प्याव प्रणागी आप के लिहाज से आपके करन भी कर लें जाती के आदाप बटवारा भी कर लें और फिर कहें कि नहीं नहीं साब हम तो आपकी तरफ हैं मैं इकी चीज कहना चाहता हूं कि अगर आरजेडी की बात करें खास तो वह पार्टी महिसासुर को मानने वाली पार्टी है अगर यह महिसासुर को नहीं मानते तो इन्होंने अपने विधायक के बारे में क्या किया क्या उसको इन्होंने कुछ कहा क्या इसको उन्होंने डा रुख जाईए यह ट्रेनिंग कहां से लेकर आए रुख जाईए भाई अब इनको प्लीज रोक दीजे मेरी रिक्वेस्ट है आप से को अरे सब्सक्राइब को बताता है एक बात कहा दूं फिर मैं सुबो जी आपको आपका माइक आफ करवा दूगा सुबो जी एक बहुत सिं प्रइब करने कैंगे करता है कि जड़ी को जसे तरीके से कालपनीक बताया है आरजका गंसे बता बहुत आने वाले समय में चठी मईय का त्योहार करता है पूरा देश ओर चटी मैय प्रमा की मानसुत्री माना गया है और भगवान सूर की बहन माना गया ये तो उसको भी कालपनिक मानते हैं फिर इसका मतलब तो ये इतना धोंग क्यों करते हो भाई ये पूरा चटी मया की इतनी पूजा क्यों करते हो अगर सनातन में विश्वास नहीं है हिंदू धर्म में विश्वास नहीं है, मादुर्गा में विश्वास नहीं है, छटी महिया में विश्वास नहीं है, कोई भी उनको गाली दे सकता है, कोई भी उनको कालपनिक कह सकता है, कोई भी उनको गलत बता सकता है, कोई भी उनको कह सकता है, कोई भी उनको कह सकता है, कोई भी उनको कह सकता है, कोई भ लड़ाई लड़ी तो फिर मान कर ये ड्रामा क्यों करते हो ये बैठ कर पूजा करकर उसका लाइफ पर सारण क्यों करवाते हो अगर हिंदु धर्म को गाली ही देनी है तो उसी पर चुनाओ लड़ो ना उसी पर गाली ही दो लेकिन गाली भी देनी है हम किसी धन का अपमान भ जीका कि क्या मानों तो देता नहीं तो पत्थर वाला स्तेटमेट किसी को इस बात की इजाज़त देता है कि को इसी को धार्मिक तो पर आहत करने तो हम जवाब दे सके तो हम और हम जवाब दे पर कहता हूं कि अगर प्रेम जिए का देख बहुतжеरों आप ने तो प्रोफेसर साहब को बता दिया कि 이 के प्रोफेसर नहीं कर लोकिया 2 नहीं सुनूंगा एक बारे सुनूं अरे प्रेम जाते हैं अगर मेरे धाम को गाली देंगे तो क्यों सुम्हें आप उने प्रोफेसर सम्मान है उस बात का लेकिन गाली नहीं दे सकते आप ठीक है प्रेम जी प्लीज अपनी बात को गईए में पास वक्ति अपनी बात रखने दिए मुझे अपनी कार तेखिये जब सुब्रमानियम स्व सुब्रमानियम स्वामी बोलते हैं कि रावन के बारे में गलत इतिहास बताया जाता है रावन उत्तर प्रदेश के प्राम्मन थे मंदोधरी मेरेट की रहने वाली थी और उन्होंने रावन के अस्वाल उठा दिया था आप आप जो बात कह रहे हैं तो बात है बोलने नहीं सर इतने डिबेट में मेरे साथ बैठ चुके हैं वक्त की लिमिटेशन होती है न सर ऐसे थोड़ी का आप जो बोलेंगे सुब्रमानियम स्वामी ने अगर शेत्र के इसाप से बताया तो भगवान शुराम पर टिपणी करते हुए थोड़ी कहा था कि मुझे वरोसा ही नहीं बेराल सर में जे वक्त इतनी इजाज़त दे रहा है बहुत शुक्रिया आप लोगों कामार सर जुड़ने के लिए पुरी चर्चा में शामिल होने के लिए और चली आब रुख करते हैं दोपैर के नमबर वन डिबेट चूका पिछले कुछ दिनों से हिंदू धर्म को लेकर विवादिट टिपणी करने वाले बयानविर नेताओं की संख्या बढ़ती जारी है सवाल ये कि चुनाव करीब आ रहे हैं इसलिए जहरीली बयानबाजी क्या की जारी है कुछ दिन पहने उदाइनिदे स्टालिन ने सनातन पर बेजा बयानवाजी की थी इदर रामचरित मानस को लेकर अपमान जनक बयानवाजी का जिम्मा समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौरे और बिहार के सिक्षा मंत्री ने संभाला था बिहार के सिक्षा मंत्री ने तो हिंदूों के धर्म गरंद रामचरित मानस की तुनला पोटेश्यम साइनाइट से कर दी था हिंदू धर्म की भावनाओं को आहद करने वाले बयानवीरों में अब बिहार के डेहरी से आरजोडी के विधायक पते बाहदुर भी शामिल हो चुका है जुन्होंने अब मादुर्गा को लेकर बेहद आपत्ती जनक चिपणी की विधायक जी के मताबिक मादुर्गा कालपनिक है और मादुर्गा की पूजा में फिजूल खर्ची होती है विधायक पते बाहदुर यहीं नहीं रुके उन्होंने महिशा सुर का भी महिमा मंदन कर दिया कहा कि महिशा सुर बहुजन समाज का नियाइक राजा था आपको सुनाते हैं कि कैसे हिंदु धर्म की भावनाओं को तार-तार करने के लिए विधायक चीने, सारी मर्यादा हैं तोंटी, ज़रा एक पर बयान सुटे लोहा कही ये विश्कार आज से 3700 बर्स पूर्ब हुआ जब 3700 बर्स पूर्ब लोहा का विश्कार हुआ तो लोहे का तलवार आ लोहे का चक्र लाखो बर्स पहले कहां से आया, ये साबिद करता है कि ये कालपनिक है मैं उन मनुमादियों से पूछना काता हूँ, जिन मनुमादी ने ये लिखा कि महिसा सूर के कोरोडों कोरोड सेना के साथ मादूरगा ने लड़ाई लड़ा और महिसा सूर को संगहार कर दिया तो मुठी भर ब्रिटिस गुवर्मेंट जब भारत को गुलाम बनाया तो उस समय मादूरगा ने क्या कर रही थी गसो हाथ का अवजार कहा था और इस समय तो और अवजार का विश्कार हो चुका था तो माद दुरगा ने ब्रिटिस गुवर्मेंट को संघार करने का काम केव नहीं किया समाजवादी राजा जो अपने राज में किसी भी परकार के पाखंड को फैलने नहीं दिया जो सुद्रों का राजा जो बहुजनों का राजा जो भारत वर्स के मुल निवासियों का राजा जो अपने सभी परजा को खूस रखा और उस राज में किसी भी पाखंड को फैलने नहीं दिया वैसे रजाओं को इन लोगों ने ये मनुवादियों नायक से खलनायक बनाने का काम किया है दूतिय अध्याई इसमें दखिये माद दुरुगा जब कदम रखी तो तीनों लोक हीलने लगा तीनों लोक में केवल भारत ही आता है क्या कि पूरा 20 वाता है अगर दूरुगा दे भी होती और इनका अवतार हुआ रहता तो केवल भारत में ही केवल 20 में केवल नहीं और आर्जेडी विधायक फते बहादुर के विवादित बयान से नितीश कुमार की पार्टी जेडियू ने करनी काकली अपने विधायक के विवादित बयान पर बढ़ते बवाल को देखते हुए आर्जेडी खुद भी मुश्किलों में पस्तवा गिरती देख रही है अब तक आर्जेडी के किसी बड़े नेतान इस पर कोई जवाबी टिपणी नहीं की है लालू और तेजस्वी की चुपी सवाल उठा रही है कि क्या जान भूझ कर सनातन के विरोध का दाव चला क्या पीजेडी और जेडियू के बयानों को आप सुनिये और समझे कि इसके पीछे की सियासत क्या कै मावारती के संतान को ये जिस तरह की भासा का पड़ियोग करके जो तुष्टी करन का खेल खेलना चाहते है ये दुकत दुरुभाग पुन है आईसी मानसिक्ता का बहिसकार करना चाहिए सनातन के हमारे पुरानों को गरंतों को और हमारे जो सनातन के सदगुरु रहे हैं इनके परती आपकी आस्था है या नहीं ये लालू जादव और उनके पुत्र अस्पष्ट करे तेजस्वी जादव जी कि सनातन में आपको आस्था और विश्वास है या नहीं बिहार सरकार ने जाती आधारित गरना करवाई और चली अब मैं बहुत जल्दी से आपको बताता हूँ दोपैर के नमबर बन डिबेट चोके बहस के सवाल क्या है आटजेटी के बयान बहादूर तो क्या पूरबच महिशा सुर है सबसे बड़ा सवाल यही है सवाल यह भी कि लोग सभा फतेय के लिए क्या ये पूरा फसादी प्लान तयार किया गया है क्योंकि निता एक के दुखे नहीं है या एक दो पाटी के नहीं है कई सारे विपक्षी निता है सवाल ये कि सनातन पर ठेस तो क्या वेपक्षी नेताओं में इसकी रेस सी लगतेगे अगला सवाल जातपाद धर्म पर क्या बिहार में आग लगाएंगे क्या बिहार को सुलगाएंगे सवाल ये भी कि हिंदू धर्म पर चोड तो क्या MY एजेंटे से वोट पालेंगे सवाल अगला ये कि दुरगा का अपमान करके 24 का दुर्ग जीत जाएंगे क्या ये तमाम बड़े सवाल हैं जिस पर हम तमाम सवालों के जवाब लेने की कोशुश करेंगे महमानों का एक खास पैनल हमारे साथ जुड़ा वा उसका तारूफ आपसे करा दे हमारे साथ इस चर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ शिवम त्यागी जुड़े में बीजेपी के नेता हैं हमारे साथ माधव आनंध है, RLJD के नेता है, शिवानी दुर्गा जी हमारे साथ है, जो कि हिंदू धर्म गुरू है, हमारे साथ प्रोफेसर सुबोध मैता है, RGD के नेता है और हमारे साथ प्रेम कुमार जी है, जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट है, आप सभी मैमानू का शान्त नहीं हुए अब आपके एक नए विधायक साहब आ गए और अब वो मादुर्गा को लेकर सवाल पूछ रहे हैं उन्होंने अस्तित्व पर इस सवाल खड़े कर दिये तो आप लोग क्या वाकई में मादुर्गा के अस्तित्व पर प्रश्ण चुने रखते हैं क्या आ संभव मतलब सभी धर्मों को यह संविधान का नियम नहीं पता क्या सर अभी मैं बता रहा हूं न जो हम जिस धर्म की बात कर रहे हैं हिंदू में हम लोग सब ये मानते हैं कि भाई सभी को लेकर हम लोग चले और यह है कि मानो तो देव नहीं तो पत्थर कोई ऐसा व्यक्त अगर धर्म की बात होती है तो उसमें आस्था और विश्वास अपने आप जुड़ जाएगा तो लोगों की आस्था और विश्वास का क्या इस तरह के बयानों से क्या वो आहत नहीं होते क्या देखिए एकदम मैं कह रहा हूं हमारी पार्टी जो है हमारी पार्टी सभी सुबोज जी मुझे एक लाइन में जवाब दीजे फिर उसके बाद में दूसरे महमानों का रुख करूंगा मुझे एक लाइन में जवाब ये दीजे कि राबडी देवी छट पूजा करती है ना उसकी तस्वीर तो पुरा देश देखता है अगर छटी महिया को लेकर पर सवाल क्यों जहां तक बात रही महसा सुर की तो आप जानिए भारत में 2011 के सेंसेस के इसाब से लगवग 2% आदिवासी लोग हैं आदिवासी जितने साथी और भाई बंदू है वो ज्यादा जार्खन महरा आपको मदपरदेश उरीशा आसाम आप बिहार के बौर्डर प सब्सक्राइब कर दो अब सब्सक्राइब करें तो क्या मैशा सुर के नाम पर वोक्राइब कर आई गए क्या आप कई दलों में ऐसे कई निस्हें की फार्टियां है कि भुलकर सनातन के खराब बहुत तीए हमें लगूप अरे अरे हिंदु धर्म के ग्याता भाईया बस रुख जाए नहीं चाहिए और धर्म पर ग्यान आप से पहले ही आपके विधायक जी और मंत्री जी काफी दे चुके हैं अब हमें भी बोल लेने दो थोड़ा सा विशह बहुत सासा इन्हों प्रवक्ता ने कहा कि आरजेडी या फिर घमंडिया या फिर इंडिया लाइन्स सभी धर्मों का सम्मान करता है अगर राम चरित मानस को गाली देना सम्मान है तो हिंदु धर्म के लोगों को आप से सम्मान नहीं चाहिए आप हम से नफरत करें अगर प्लीज आप इनको बंद कर दीजे बीच में मत बोलिए ना आपके मंतरी के बाइट याद नहीं है कि उन्हों ने कहा था कि राम चरितमानस जो है गलत गरंत है इसको बैंट कर देना चाहिए और इसमें जितनी भी चीज़ें वह गलत हैं प्लीज बीच में मत बोलिए मुझे बोलने दीजे आप इनको कालपनिक है महिसा सुर्जो है राजा है और अगर माता इतनी मतलब मजबूत थी तो उन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई क्यों नहीं लड़ी और अंग्रेजों ने जब भारत को गुलाम बनाया तो फिर उन्होंने लड़ाई क्यों नहीं लड़ी यही बाते जरा किसी औ और से पूछ कर दिखाओ अगर हिम्मत है तो जिनको वोड़ बैंक मानते हो जरा एक बार पूछ के दिखाओ ना आपके विधायक और आपके विधायकी गर्दन कामे लेगी आपको पता भी नहीं चलेगा लेकिन आप हिंदु धर्म का आप मादुर्गा का आप मान कर सकते हैं आप नौ नवरात्रों का अपमान कर सकते हैं उनकी लड़ाई का अपमान कर सकते हैं हिंदु धर्म का अपमान कर सकते हैं और जो चाहिए कैसकते हैं ऐसा सम्मान अगर आप सबका करते हैं तो हम हिंदुओं को आपके ऐसा सम्मान नहीं चाहिए बात साफ है आप हमारी किलवार नहीं कर सकते हैं आपको वोट की राजनीटी करनी है आपको गाली देनी है कि कि और को दीजे आमें मैं बहुत जल्दी से हमारे साथ आरेल जेडी आरेल जेडी के भी प्रवक्ता माधवानन जी जुड़े वे माधव जी अगर आप बहुत संशिप्त में बता है क्या म जबूर ये कहने की अनुराग जी चुने हुए परतिनिधी के रूप में जो आरेल जेडी के विधायक है फते इसिंगबाद उन्होंने कहा कि उमहिसा सुर को मानते हैं तो मुझे लगता है राक्षसी प्रविर्टी के हैं इसी दिए इस तरह का बयान दे रहे हैं और सुब जब से सक्डिये हुए हैं वैसे तो स्वासकारणों से उनको बेल मिला हुआ है लेकिन जब से अभी बेल पे हैं तब से लगातार बिहार की समाजिक सोहार्द को बरवाद करने में लगे हुए हैं उस्टी करन दिए के कारण और बिना लालू यादब के इसारे के न सिक्षा यह बहुत important बात है क्योंकि आप राम चरित मानस में खोट देखकर अपना बयान दे दें आप मंत्री पद पर बने रहें पार्टी अगर आप पर कारवाई ना करें तो दूसरे इस तरह की जो सोच वाले निता होंगे वो तो निकल कर सामने आई जाएंगे या हो सकता है पा अगर नातन को लेकर अगर राम चरित मानस को लेकर अगर माध दर्गा को लेकर लगाता टिपनी की जा रही है तो लालु प्रसाद यादफ करवार हैं इंटेंश यह पर नहीं रहें कि प्रेम जी या राजनीतिक जो समीकरण है क्या साधने के लिए क्या क्योंकि कुछ में बीजेपी हो सकता है कि अपना प्रॉफिट लेकर चली जाए लेकिन कुछ लोग ये भी मानते हैं कि जाती वात के आधार पर अगर आपने बाठ दिया तो फिर चुनाव की स्थितियां दूसरी हो सकती तो क्या यह सब प्याइद देखे प्रतिक्रियाय कौन दे रहा है एक इंदु धरन पर टिपणी आज से नहीं हमेशा लोग करते हैं और जब टिपणी होती है अगर टिपणी कार ब्रामन है अगर जो घैर ब्रामन है तब उस पर भावल हो से टिपनी कार ब्रह्मन पर प्रतिकरिया वहीं प्रेम कुमार जी क्या बात चरहें अप्र जाती जाती लिए सब्सक्राइब कि ना ना समस्टी ना धर्म को बात करें करते हैं भागवान शेर्व ब्रहंनों को बर्यादा पुर्च उपतम बगवान शीरां मिले गई ना आप इस पूरे मामेरे को लेकर आर्जडी विदायक गिर्रासिंग में निशाना साधा गिरिदा सिंग क्या करें सुनिये जरा आज मादुर्गा जो सक्ति शरूपा हैं विद्यादाइनी हैं हर कई रूप हैं उनके ये हमें एक तरह से ललकारने का काम सनातनियों को कर रहे हैं इन में हिम्मत नहीं है किसी में कि जो कभी कोई मुस्लिम धर्मों के कुरान के किताब पर या उनके देपताओं पर ये कोई कटाक्छ कर सके हैं क्यों यो लोग कमजोर आदमी हैं जो जानते हैं कि हिंदू में सनातन में हमें इसका कोई रियक्शन नहीं मिलेगा वो जानते हैं अगर मैं मुशलमानों के कुरान पर कोई कॉमेंट कर दू तो सरतन से जुदा हो जाएगा यही कारण हिंदू एक जूटना हो ये भी कोशिश हो रही है क्या किस तरह के बेहान देकर उनको बाट दिया जाए जाती धर्म में उल्जा दिया जाए ये तो सुरू से रहा है हिंदूों का दुर्भाग रहा है कि हिंदू हिंदूों को जात में बाटने का काम ये सरकार करना अब बिचारे धर्म पूछ करके या धर्म जान करके उनके गले भी करते हैं ये हिंदूओं के दुर्दशा है लेकिन भूले नहीं लालू जी और नितिश जी हिंदू के सहसनुत आप की परिच्छा ना ले अज छपड़ा में भी मुर्ती विसर्जन को लेकर विवाद हुआ वहाँ भी पत्थरवाजी की गई या तराप्या विगुसराय में आप थे ही ये तो कई बरसों से जबसे मुशलमानों ने अपनी ताकत दिखाना सुरू किया है बिहार में तो 19-19 जिले लगभग रहे हैं आज से कई साल पहले जहां रूट चेंज कर देना दुर्गा के मुर्तियों के साथ छेड़चार करना आज छपड़ा हो या मुझा फड़पू गिरिडास सिंग को आपने सुना गिरिडास सिंग फाइब राण नेता हैं कई बार हिंदु तोकर लेकर बहुत खुल कर बोलते हैं लेकिन इस बार वो सवाल पूछ रहे हैं कि दूसरे धर्म पर हिम्मत है तो बोल कर दिखाए बहुत जल्दी से शिमानी दुर्गा जी आप आपके पास आता हूं चुकि आपके तो नाम में भी दुर्गा है मैं तो मुझे आप बताईए कि यह जब टिफपणियां आप हमारे देश के राजनितिग्यों से सुनती हैं कैसा लगता है और दूसा सवाल यह कि क्या हिंदु धर्म को टार्गेट करना वाकई इतना आसान हैं कि चुनाव आते ही अपने वोट बैंक को ध्यान में रखे आप कुछ में टिफपणि कर दीजे आपको माफी आप पर कोई कारवाई में अपने दो प्रेशन पूछे हैं मैं सुन रही थी पते बहादूर सिंग जी को जो वो बोल रहे थे और उसमें मैंने पढ़ा भी उ सेविका हैं भक्त हैं हम सभी जो यहां बैठे हैं मुझे लगता है पैनल में हम सभी भक्ति करते हैं मादुर्गा की तो आप सभी जानते हैं कि महिशा सुर रिप अतिय अभिमानी उनका जो है क्या हाल मादुर्गा ने किया था तो ऐसे एहंकारी व्यक्ति तब ऐसा करते है बुद्धी हीन सपने हु सुखनाही ऐसा बुद्धी हीन व्यक्ति करते हैं कि शक्ति को ललकारते हैं क्योंकि इनका अंतनिकट होता है जब अंतनिकट होता है तो हम देवताओं को शक्ति को भगवान का अपमान करना शुरू कर देते हैं तो इनके साथ भी वही होगा दूसरा सवाल आपने पूछा कि क्या वोट बैंक ती राजनीती है उसी समय पर यह किया जाता है अब क्योंकि इनको कोई पूछता नहीं है इस सरकार को यह जो भी लोग है इन्हें कोई पूछता नहीं लेकिन मैं क्या हिंदु धर्म को टार्गे करना असान नहीं है इसी लिए एक होने से सनातन किया फिर से उधे होने से ये लोग भी थें इसके लिए अटैक कर रहे हैं मैं एक बार फिर से आपके पास आऊँगा सुबोज जी आपने सारी बातों को सुना मैं पॉलिटिकल पहलू नहीं पहले धर्म और आस्था के आदार पर आपसे समझ लेता हूँ नेता है ना विधायक तो आप ही कह ना महासाय आपने कोस्टन पूछा है बोलने दीजिए जै कोई तो आप ताल रहने तो सबसे पहली लाइन आप से सबसे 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 पूछा था अनुराग जी हमें यह बताईए जो ट्राइवल है आदिवासी है वो हिंदू है की नहीं ह आपको पता है असूर जंजाती पाई जाती है ज्हारकंड में आपको नवपर्देश में और असाम में और बंगाल में आपको पता है महसा सूर की नाम पे मतलब विधायक जी जो हैं वो उस त्राइवल समुदाय का प्रतिनिद्व कर रहे हैं ऐसा क्या 9% लोग हैं जो महिसा सुर को सहादत दिवस के रूप में मनाते हैं ये भी हिंदु धर्म के अंदर ही है तो मैं बोल रहा हूं कि जो सते बाहदुर जी कह रहा है वो उनकी परसनल अच्छा चलिए ठीक है आप महिसा सुर की पूजा कर लिजे कौन किसकी पूजा कर रहा है इस महिसा सुर की पूजा कीजे आप चलिए आप कर लिजे हो सकता है ये वोट मिलते हूं लेकिन आप माा दुर्गा को कालपनिक मानेंगे अगर कोई उसको पत्थर मान रहा है तो उसको लेकर हम यहां पर सर्फटोगल कोई क्यों रहे अगर कोई पत्थर में बिश्वास करती है अगर कोई पत्थर में आप पड़े लिखे वेक्ति यह मैं एक लाइन में आप से जवाब चाओंगा सुबोजी मुझे एक बात बताईए एक बात बताईए अगर मानो तो देव नहीं तो पत्थर तो इसमें दूसरों की बावना क्यों आहत कर रहा है आप अपने तक्सीमित रखी पहली बात तो यह दूसरी बात यह कि अगर आरजेडी पर कोई पटाक शेप कर दे या आरजेड आप जैसे कई प्रवक्ता आजाते हैं तो किसी के धर्म पर आप इतना बोले उसकी धार्मिक भावनाई भी आहत ना हो आप सिर्फ यह कहकर पला जाड़ ले कि वह उनकी विचार दारा है अरे पला जारना होता है नुराज जी तो आपके डिबेट में हम क्यों आते हैं तो शिवम च्यागी चुपन वाली बात देना चौबीस के लिहाज से उसकी करन भी कर लें जाती के आदाब पर बटवारा भी कर लें और पिर कहें कि नहीं नहीं साफ हम तो आपकी तरफ हैं मादव ची पुछ कघाँ आप के बात आरहं यह दूस को मानने वाली पर्टी है क्या उसको कि पर इसको उन्होंने कखा क्या इसको उन्होंने मावी माझने को कहा फिर भी उसके बाद में भी जी जीए आपकी आवाज नहीं आ रही है विंडो बंद है उसमें भी आप बोले जा रहे हैं रुक जाईए ये ट्रेनिंग कहां से लेकर आए हैं रुक जाईए भाई इनको प्लीज रोक दीजे मेरी रिक्वेस्ट है आप से को अरे सर रही बोल रहा है तो यह सुबो जी एक सच्छा ही मैं आपको बताता हूं एक बात कह दूँ फिर मैं सुबो जी आपको आपका माइक आफ करवा दूँगा सुबो जी एक बहुत सिंपल सी बात है ये मुझे याद है कि कुछ साल पहले तक भगवान शुरी राम को कालपनिक लोग कहते थे दोजार चौबिस का चुनाव आते आते हैं आज लोग इस बात की द मादुरगा को कालपनिक बताया है RJD वालों ने इसी तरीके से ये तो कुछ भी कह सकते हैं आने वाले समय में चटी मैया का तियोहार आने वाला है छट करता है पूरा देश और चटी मैया को जो है भगवान ब्रह्मा की मानशुतरी माना गया है और भगवान शूरी की बहन म विश्वास नहीं है कोई भी उनको गाली दे सकता है कोई भी उनको कालपनिक कह सकता है कोई भी उनको गलत बता सकता है कोई भी उनको महिसा सुर से छोटा कर सकता है कोई भी उनको कह सकता है कि यह हुआ ही नहीं और अगर यह हुआ है तो अंग्रेजों के साथ क्यों नहीं और अपने मंतरी को कुछ कहते भी नहीं तो भगवान को कम से कम वोट बैंक में ना लाए ना पर भी जाते हैं च्छटी महीया को वोट डंग में ना लाए प्रेम कुमार जी मुझे एक बात का जवाब दीजिए कि क्या मानों तो देता है नहीं तो पत्थर वाला नहीं हात मैं नहीं तो बहुत आते हैं अपने तो प्रॉफेसर साहब बता दिया कि कփओ कर देन करता हो लेकिन भगवान को कि में प्रफेसर समान है उस बात का लेकिन गाली नहीं दे सकते आप कि कि प्रेम जी प्रेम जी प्लीज अपनी बात को कहिए मैं पास वक्यमिट तस अपनी कर देखिये जब सुब्रमानियम स्वामी बोलते हैं कि रावन के बारे में गलत इतिया हस बताया जाता है रावन उत्तरप्रदेश के प्रामपन थे मंधोधरी मेरट कीट रहने वाली थी और उन्होंने रावन के थोड़ी सा वाल उठा दिया था आप जानते इतने डिबेट में मेरे साथ बैठ चुके हैं वक्त की लिमिटेशन होती है न सर ऐसा थोड़ी के आप जो बोलेगे सुप्रमाने क्वामी ने अगर शेत्र के इसाब बता है तो भगवान शुराम पर हिंदू धर्म को लेकर विवादर टिपणी करने वाले बयान विर नेताओं की संख्या बढ़ती जारी सवाल ये कि चुनाव करीब आ रहे हैं इसलिए जहरीली बयान वाजी क्या की जा रही है कुछ दिन पहने उदाइनिदे स्टालिन ने सनातन पर बेजा बयान वाजी की इदर राम चरित मानस को लेकर अपमान जनक बयान वाजी का जिम्मा समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौरे और बिहार के सिक्षा मंत्री ने संभाला था बिहार के सिक्षा मंत्री ने तो हिंदूों के धर्म ग्रंट राम चरीत मानस की तुनला पोटेश्यम साइनाइट से कर दी थी हिंदू धर्म की भावनाओं को आहद करने वाले बयान वीरों में अब बिहार के डेहरी से आरजोडी के विधायक पते बाहदुर भी शामिल हो चुका है जुन्होंने अब मादुर्गा को लेकर बेहद आपत्ती जनक चिपणी की विधायक जी के मताबिक मादुर्गा कालपनिक है और मादुर्गा की पूजा में फिजूल खर्ची होती है विधायक पते बाहदुर यही नहीं रुके उन्होंने महिशा सुर का भी महिमा मंदन कर दिया कहा कि महिशा सुर बहूजन समाज का न्याइक राजा था आपको सुनाते हैं कि कैसे हिंदु धर्म की भावनाओं को तार-तार करने के लिए विधायक चीने, सारी मर्यादा हैं तो, ज़रा एक बर बयान सुने लोहा कही ये विश्कार आज से 3700 बर्स पूर्ब हुआ जब 3700 बर्स पूर्ब लोहा का विश्कार हुआ तो लोहे का तलवार आ लोहे का चक्र लाखो बर्स पहले कहां से आया ये शाबित करता है कि ये कालपनीक है मैं उन मनुमादियों से पुछना क्याता हूँ जिन मनुमादी ने एं लिखा कि महीशा सूर के हग के करोणों करोण सेना के साथ मादूरगा ने लड़ाई लड़ा और महीशा सूर को संगहार कर दिया तो मुठी भर ब्रिटीश गुवर्मेंट जब भारत को गुलाम बनाया तो उस समय मादूरगा ने क्या कर रही थी गसो हाथ का अवजार कहा था और इस समय तो और अवजार का विश्कार हो चुका था तो माद दुरगा ने ब्रिटिस गुवर्मेंट को संघार करने का काम केव नहीं किया समाजवादी राजा जो अपने राज में किसी भी परकार के पाखंड को फैलने नहीं दिया जो सुद्रों का राजा जो बहुजनों का राजा जो भारत वर्स के मुल निवासियों का राजा जो अपने सभी परजा को खुस रखा और उस राज में किसी भी पाखंड को फैलने नहीं दिया वैसे रजाओं को इन लोगों ने ये मनुवादियों नायक से खलनायक बनाने का काम किया है दिवतिय अध्याई इसमें दखिये माद दुरुगा जब कदम रखी तो तीनों लोक हीलने लगा तीनों लोक में क्या केवल भारत ही आता है क्या कि पूरा बिस वाता है अगर दुरुगा दे भी होती और इनका उतार हुआ रहता तो केवल भारत में ही केव बिस में केव नहीं और आज़ेडी विधायक पते बहादुर के विवादित बयान से नितीश कुमार की पार्टी जेडियों ने करनी काकली अपने विधायक के विवादित बयान पर बढ़ते बवाल को देखते हुए आज़ेडी खुद भी मुश्पिलों में पस्तावा गिरती देख रही है अब तक आज़ेडी के किसी बड़े नेतान इस पर कोई जवाबी चिपणी नहीं की लालू और तेजस्वी की चुपिस सवाल उठा रही है कि क्या जान भूझकर सनातन के विरोध का दाव चला क्या पीजेपी और जेडियों के बयानों को आप सुनिये और समझे कि इसके पीछे की सियासत क्या क्या है मावारती के संतान को ये जिस तरह की भासा का पड़ियोग करके जो तुष्टी करन का खेल खेलना चाहते हैं ये दुकत दुरभागपुन है आईसी मानसिक्ता का वहिस्कार करना चाहिए सनातन के हमारे पुरानों को गरंतों को और हमारे जो सनातन के सद्गुरु रहे हैं इनके परती आपकी आस्था है या नहीं ये लालू जादव और उनके पुत्र अस्पष्ट करे तेजस्वी जादव जी कि सनातन में आपको आस्था और विश्वास है या नहीं बिहार सरकार ने जाती आधारित गरना करवाई अगला सवाल जातवाद धर्म पर क्या बिहार में आग लगाएंगे क्या बिहार को सुलगाएंगे सवाल ये भी कि हिंदू धर्म पर चोड ये कि दुर्गा का अपमान करके 24 का दुर्ग जीत जाएंगे क्या ये तमाम बड़े सवाल हैं जिस पर हम तमाम सवालों की जवाब लेने की कोशुश करेंगे मेहमानों का एक खास पैनल हमारे साथ जुड़ा वा उसका तारूफ आप से करा दे हमारे साथ इस चर्चा में भाग लेने के लिए पर सवाल उठाना वह अभी पुरा विवात सुलजा नहीं उस पर मामले शांत नहीं हुए अब आपके एक नए विधायक साहब आ गए और वो मादुर्गा को लेकर सवाल पूछ रहे हैं उन्होंने अस्तित्व पर इस सवाल खड़े कर दिये तो आप लोग क्या वाकई में मादुर्गा के अस्तित्व पर प्रश्ट चूने रखते हैं क्या अरजडी के लोग देखिए राष्टिये जनता दल सभी धर्वों में सभी विश्वासों में अपना आस्था रखती है और सभी आस्थाऊं को लेकर राष्टिये जनता दल चलने वाली पार्टी है जो हम जिस धर्म की बात कर रहे हैं हिंदू में हम लोग सब ये मानते हैं कि भाई सभी को लेकर हम लोग चले और यह है कि मानो तो देव नहीं तो पत्थर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अगर उनको लगता है कि भाई ये बाते जो है उतार्किक मेरे हिसाब से नहीं अगर धर्म की बात होती है तो उसमें आस्था और विश्वास अपने आप जुड़ जाएगा तो लोगों की आस्था और विश्वास का क्या इस तरह के बयानों से क्या वो आहत नहीं होते क्या देखिए, एक्दम मैं कहे रहा हूँ, हमारी पार्टी सब ही आस्थाओं में विश्वास रखती है जहाँ तक फते जी के अपनी आस्था उनको लगता है कि पहिसा शूर में उनी आस्था है तो बोजी मुझे एक लाइन में जवाब दीजे, फिर उसके बाद मैं दूसरे महमानों का रुख करूँगा, मुझे एक लाइन में जवाब ये दीजे, कि राबडी देवी छट पूजा करती है, उसकी तस्वीर तो पुरा देश देखता है, अगर छटी महिया को लेकर लोग उन्होंने क्यों नहीं लड़ ली, तो आप इसी तरह से जवाब देंगे, क्या बैठके, अनुराग जी मैं कह रहा हूँ, कि हमारी पाटी सभी धर्मों में विश्वास करती है, अरे सुथर, धर्मों में विश्वास करती है, तो रामचरिच मानस पर सवाल क्यों, जहां तक बात रही महसा सूर की, तो आप जानिए भारत में 2021 के सेंसेस के हिसाब से लगवग 9% आदिवासी लोग है, आदिवासी जितने साथी और भाई बंदू है, वो ज्यादा जहारखन, महरा, आपको मद्ध परदे, सुरीशा, आसाम, आप बिहार के बॉर्डर पे रहते हैं, य राम बुरा किया था, तो वध किया गया न, आप महिमा मंधित कर रहे हैं, ने तो अब क्या महिशा सूर के नाम पर वोट बात माँएं गया, तो कि आप लेखे ये सिफ एक पार्टी या, राज्य की बात नहीं है, पक्षड दलो में ऐसे कई पार्टियां है, जो खुलकर सन अरे हिंदु धर्म के ग्याता भाया बस रुख जाए नहीं चाहिए और धर्म पर ग्यान आपसे पहले ही आपके विधायक जी और मंत्री जी काफी दे चुके हैं अब हमें भी बोल लेने दो थोड़ा सा विशह बहुत साफा इनों ने कहा कि देखिए हम तो प्रीज बीच में प्रोफेसर साब है ना अरे सुबोच जी आप सुन तो लीजे बीजे अगर इसके अलावा आप हमारा सम्मान ऐसा करना चाहते हैं कि माता मादुर्गा जो है वो कालपनिक है महिसा सुर जो है राजा है और अगर माता इतनी मतलब मजबूत थी तो उन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई क्यों नहीं लड़ी और अंग्रेजों ने भारत को गुल लेकिन आप हिंदु धर्म का आप मान कर सकते हैं आप मादुर्गा का आप मान कर सकते हैं आप नौन अवरात्रों का आप मान कर सकते हैं उनकी लड़ाई का आप मान कर सकते हैं हिंदु धर्म का आप मान कर सकते हैं और जो चाहिए कैसा सम्मान अगर आप सबका करते हैं तो ह ऐसा संमान नहीं चाहिए बात साफ है आप हमारी आस्था से आप हिंदूों की आस्था से खिलवार नहीं कर सकते हैं आपको वोट की राजनीटी करनी है आपको गाली देनी है कि कि और को दीजिया में मत देजिए ठीक है शिवम जी और सुभोजी मैं आपके पास एक बाफ फि पढ़ता आ रहा हूं नेता जी आकर कोई और मतलब दिखा देते हैं या सिखा देते हैं यह क्या मजबूर यह कहने की अनुराग जी चुने हुए परतिनिधी के रूप में जो आर्जेडी के विधायक है फते सिंगबाद उन्होंने कहा कि उमहिसा सुर को मानते हैं तो मुझे अगर इस बकता भी कोई से स्टेटमेंट को डिफेंड करते हैं और कहते हैं कि उनकी नीजी राई हो सकती है तो यह कोई डाइजेस्ट नहीं करने वाला है मुझे लगता है पूरी तरह आधरनिये लालू परशाद यादब जी जब से सक्डिये हुए हैं वैसे तो स्वासका में खोट देखकर अपना बयान दे दें आप मंत्री पद पर बने रहें पार्टी अगर आप पर कारवाई ना करें तो दूसरे इस तरह की जो सोच वाले निता होंगे वह तो निकल कर सामने आई जाएंगे या हो सकता है पार्टी कारवाई कैसे करेगी लालू परसाद अगर रामचरित मानस को लेकर अगर माद दुर्गा को लेकर लगाता टिपनी की जा रही है तो लालू परसाद यादफ करवा रहें हैं इंटेंशनली पेजस्वी यादफ करवार हैं वरना किसी की इमत नहीं है ऐसे कोई बहुत चोटा से रेक्शन में ब्रेक पर जाना चा लेकिन कुछ लोग ये भी मानते हैं कि जाती बात के आदार पर अगर आपने बाठ दिया तो फिर चुनाव की इस्तितियां दूसरी हो सकती तो क्या ये सब कुछ प्लांड तरीके से उस दिशा में किया जा रहा है अनुराब जी देखिए प्रतिक्रियां कौन दे रहा है ए उस पर भावाळ हो जाता है यह घैर ब्रहमन पर प्रतिक्रिया दें है अब तरी किसलें पर प्रतिक्रिया देखे के क्या अगया बहार ना किसी जाती के और दर्म के भगवान बहान हो पाइए जिसकी आस्था है लिए लेकिन गलत बोलेंगे तो जब आप यह रहे हैं कि ब्राह्मनों को अगर बोलें की छूट है बाकी लोगों को छूट नहीं तो याप गलत करें पर पड़ाय की जाती तो निबंद लिखना सिफाय जाता है भारत जो है वो धर्मास्था का देश है और धर्म आस्था परस्तर से प्रहार उसी देश में फिलाल इस पूरे मामडे को लेकर आरजडी वधायक गिरीरास आरजडी वधायक पर गिरीरास सिंग में निशाना साधा गिरीरास सिंग क्या कहे रहें सुनिए जरा इनोंने मादुरगा पर सवाल उठा दिया पहले सिक्षा मंद्री चंदर सेखर राम चरित मानस पर सवाल उठाते थे और इन्होंने मादुर्गा के अस्तित्यों को लेकर सवाल उठा दिए। ही रूप है उनके ये हमें एक तरह से ललकारने का काम सनातनियों को कर रहे हैं इनका इनमें हिम्मत नहीं है किसी में कि जो कभी कोई मुस्लिम धर्मों के कुरान के किताब पर या उनके देबताओं पर ये कोई कटाक्च कर सके हैं क्यों यो लोग कमजोड आदमी हैं जो जानते हैं कि हिंदू में सनातन में हमें इसका कोई रियक्शन नहीं मिलेगा वो जानते हैं अगर मैं मुशलमानों के कुरान पर कोई कॉमेंट कर दूँ तो सरतन से जुदा हो जाएगा यही कारण हिंदू एक जूटना हो ये भी कोशिश हो रही है क्या कि इस तरह के बयान देकर उनको बाट दिया जाए जाती धर्म में उल्जा दिया जाए यह तो सुरू से रहा है हिंदू का दुर्भाग रहा है कि हिंदू हिंदू को जात में बाटने का काम ये सरकार करना अब बिचारे धर्म पूछ करके या धर्म जान करके उनके गले भी करते हैं ये हिंदू के दुर्दशा है लेकिन भूले नहीं लालु जी और नितिश जी हिंदू के सहसुनुत आप की परिच्छा ना ले हैं आज छपड़ा में भी मुर्ती विसर्जन को लेकर विवाद हुआ वहां भी पत्थरवाजी की गई या तराप्या वे उसराय में आप थे ही दुर्गा के मुर्तियों के साथ छेड़ चार करना आज छपड़ा हो या मुझा फड़फू गिरिरास सिंग को आपने सुना गिरिरास सिंग फाइब राण नेता हैं कई बार हिंदु तोकर लेकर बहुत खुल कर बोलते हैं लेकिन इस बार वो सवाल पूछ रहें कि दूसरे धर्म पर हिम्मत है तो बोल कर दिखाए बहुत जल्दी से शिमानी दुर्गा जी आपके प पढ़ी कर दीजे आपको माफी है आप पर कोई कारवाई में आपने दो प्रेशन पूछे हैं मैं सुन रही थी पते बहादूर सिंग जी को जो वो बोल रहे थे और उसमें मैंने पढ़ा भी उसमें लिखा था कि ये महिशा सुरु के बंशज स्वैम को बताते हैं तो मैं य जो यहां बैठे हैं मुझे लगता है पैनल में हम सभी भक्ति करते हैं मादुर्गा की तो आप सभी जानते हैं कि महिशा सुरु रिप अतिय भिमानी उनका जो है क्या हाल मादुर्गा ने किया था तो ऐसे एहंकारी व्यक्ति तब ऐसा करते हैं बुद्धी हीन सपने हू करते हैं कि शक्ति को ललकारते हैं क्योंकि इनका अंतनिकट होता है जब अंतनिकट होता है तो हम देवताओं को शक्ति को भगवान का अपमान करना शुरू कर देते हैं इनके साथ भी वही होगा दूसरा सवाल आपने पूछा कि क्या वोट बैंक ती राजनीती है उसी समय मैं क्या Hindu dharm को नहीं है इसलिए टारगेक किया जाता कि एकता से हिंदूओं के एक होने से सनातन क्या फिर से उध्य होने से ये लोग भी थें इसके लिए अटैक कर रहे हैं सुबोज जी आपने सारी बातों को सुना मैं पॉलिटिकल पहलू नहीं पहले धर्म और आस्था के आदार पर आपसे समझ लेता हूं कि साब आप भी तो किसी ने किसी को तो मानते हूंगे भगवान के तौर पर किसी ने किसी को एक्स्ट्रीम शक्ति मानते हूंगे तो किसी को हग थोड़ी है कि उसके धार्मिक भावनाओं को या आपकी धार्मिक भावनाओं को कोई ठेस पहुँचा है अनुराग जी राष्टिये जनता दल किसी भी धार्विक भावनाओं को किस नहीं तो नहीं तो नहीं तो नहीं तो नहीं तो आपको पता है असूर जन जाती पाई जाती है जारकन में आपको मदध परदेश में और असाम में और बंगाल में मतलब विदायक जी जो हैं वो उस असूर जाती का उस ऊस त्राइबल समुदाय का प्रतिनिधितव कर रहे हैं ऐसा क्या पूजा कर रहा है this is none of anybody else business but the point is आप ये मुझे बताईए कि मा दुर्गा आपके लिए कालपनिक है क्या आपकी पार्टी के लिए कालपनिक है मैसा सुर्की पूजा कीजिए आप चलिए आप कर लीजिए हो सकता है आपको वोट मिलते हूं लेकिन आप मा दुर्गा को कालपनि सुनिए अनुराल जी हिंदू धर्म में ही मानो तो देव नहीं तो पत्थर अगर कोई उसको पत्थर मान रहा है तो उसको लेकर हम यहां पर सर्फटोंगल को रहे अरे ना मानिये आप सारवजनिक मंच से लोगों की भावनाव को क्यो आहाथ कर रहे हैं करती है हर किसी में बिश्वास करती है अगर को पुझे बात बताई मैं एक जवाब चाहिए उसके बात मैं शिवंजी के पास जा रहा हूं सुबो जी मुझे बात बताईए अगर मानो तो देव नहीं तो पत्थर तो इसमें दूसरों की भावना क्यों आहत कर रहा है आप आ कर दे या या ऐभी पर कोई टिपण ही कर दे तो बैठ निकल जाते हैं आप जैसे कई प्रवक्त आंगा जाते हैं तो तो सभस्त्रें पर आप इतना बोले है उसकी धार्मिक भावनाहें भी आहत ना हो आप सिर्फ यह कह कर पल्ला जाड़ लें कि वह उनकी विचार दारा है अरे पल्ला जहारना होदा रुराज जी तो आपके डिबेट में हम क्यों आते हैं तो यहां पर भी आप सठीक मांग कर रहें सर आप मानिए कि आपकी पार्टी का लाइन है महिशा सुरवाली आप मान लीजे मैं मौन लूँ आठीक साब आपने एक्सप्प कर लिए हमारी पार मैं आ रहा हूं उसके बाद आपके पास आँगा माधव जी आप उसके बाद आपके पास आ रहा हूं मैं एकी चीज़ कहना चाहता हूं कि अगर आर्जेडी की बात करें खास तो वह पार्टी महिशा सुर को मानने वाली पार्टी है अगर यह महिशा सुर को नहीं मानते तो सब्सक्राइब कर दूंगा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को कालपनिक लोग कहते थे 2024 का चुनाव आते आज लोग इस बात की दर्खवास कर रहे हैं कि राम सब्सक्राइब कर दूंगा सब्सक्राइब को कालपनिक बताया है आर जेडी वालों इसी तरीके से तो कुछ भी कह सकते हैं आने वाले समय में चटी मैया का त्योहार आने वाला है चट करता है पूरा देश और चटी मैया को जो है भगवान ब्रह्मा की माना शुत्री माना गया है और भगवान सूरी की बहन माना गया यह तो उसको भी कालपनिक मानते है फिर इसका मतलब तो यह इतना धोंग क्यों करते हो भाई ये पूरा चटी मैया की इतनी पूजा क्यों करते हो अगर सनातन में विश्वास नहीं है हिंदू धर्म में विश्वास नहीं है मादुर्गा में विश्वास नहीं है चटी मैया में विश्वास नहीं है कोई भी उनको गाली दे सकता है कोई भी उन करके उसका लाइफ प्रसारण क्यों करवाते हो अगर हिंदु धर्म को गाली ही देनी है तो उसी पर चुनाव लड़ो ना उसी पर गाली ही दो लेकिन गाल